एक jungle में कालू कौवा अपनी पत्नी टुनटुनी चिड़िया और बेटी सुनहरी चिड़िया के साथ रहता था। कालू कौवा एक नंबर का शराबी और आलसी था। शराब पीकर दिन भर घर में पड़ा रहता था। उसकी इसी आदत से टुनटुनी भी बहुत परेशान रहती थी। एक दिन टुनटुनी चिड़िया ने कालू कौवे से कहा,
कालू, अब मुझसे अकेले भोजन नहीं ढूंढा जाता। रोज रोज भोजन लाने मैं ही जाती हूँ। किसी दिन तुम भी चले जाया करो। मैं बहुत थक जाती हूँ। तुम्हें जरा भी फिक्र है या नहीं? हमारी बच्ची का तो ख्याल कर लिया करो।
टुनटुनी, मेरी तबीयत अभी तक ठीक नहीं हुई है। जैसे ही मेरी तबीयत ठीक हो जाएगी मैं भोजन ले आऊंगा। अभी के लिए तुम चली जाओ, ज्यादा देर न करो वरना भोजन नहीं मिलेगा, फिर हमें भूखा ही सोना पड़ेगा। इसलिए समय बर्बाद न कर टुनटुनी, जा खाना ले आ।
ये सुनकर टुनटुनी गुस्से में कालू कौवे से कहती है,
कालू, तुम्हारी बीमारी के बारे में सुन सुनकर मेरे कान पक गए हैं। तुम झूठ बोलते हो, बस बहाना बनाकर सारा दिन घर में पड़े रहते हो।
टुनटुनी, तुम्हारी बकबक सुनकर मेरी तबीयत और बिगड़ जाएगी। मैं जा रहा हूँ अपने दोस्तों के घर, वहीं आराम करूंगा।
ऐसा कहकर कालू कौवा घर से चला जाता है। फिर टुनटुनी अपनी बेटी सुनहरी चिड़िया से कहती है,
बेटा, तेरा बाप तो चला गया, अब मुझे ही भोजन लाने जाना होगा। मैं भोजन लेने जा रही हूँ, तुम घर में रहना, अपना ख्याल रखना, बाहर मत निकलना। बहुत तेज गर्मी पड़ रही है, तुम बीमार पड़ जाओगी।
माँ, गर्मी बढ़ गई है, मुझे बहुत ज्यादा गर्मी लग रही है। हमारे घर में तो एक भी पंखा नहीं है। माँ, अपने घर कब पंखा आएगा?
आएगा बेटा आएगा, मैं जल्द पंखा लेकर आऊंगी। बेटा, मैंने जो सब्जी उगाई है वो जल्दी तैयार हो जाएगी, फिर मैं उसे बेचकर जो पैसे मिलेंगे मैं उससे पंखा खरीद कर लाऊंगी।
इस तरह एक सप्ताह गुजर जाता है। टुनटुनी चिड़िया की सब्जियां तैयार हो जाती हैं। वो सब्जियों को तोड़कर बाजार में बेचने जाती है।
आलू मटर गोभी ले लो, लाल लाल टमाटर ले लो, सब्जी ले लो, सब्जी, ताजा ताजा सब्जी ले लो।
तभी वहाँ रानू चिड़िया आती है और वो टुनटुनी चिड़िया से कहती है,
टुनटुनी बहन, मुझे एक गोभी दे दे, मेरी बेटी पकोड़े खाने की जिद कर रही है। टुनटुनी बहन, थोड़ी मिर्ची भी डाल देना। और सुनो टुनटुनी बहन, आजकल कालू की दोस्ती भुल्ला उल्लू से कुछ ज्यादा ही हो रखी है। कल मैंने देखा था दोनों नदी किनारे बैठे शराब पी रहे थे। जब मुझे कालू कौवे ने देखा तो कालू ने शराब की बोतल छिपा ली और वहाँ से चला गया। मेरी मानो तो थोड़ा उसे समझाओ, वरना वो तुम्हारे हाथ से निकल जाएगा। फिर आगे चलकर तुम्हें और सुनहरी को बहुत परेशानी होगी।
हाय दैया, ये तो मुझे पता ही नहीं था रानो बहन। अच्छा हुआ जो तुमने ये बात मुझे बता दी। आज घर जाकर मैं उस कालू की खबर लूंगी। मैं उसे भोजन लाने को कहती हूँ तो मुझसे कहता है तबीयत खराब है। आज तो मैं उसकी तबीयत ठीक कर दूंगी।
टुनटुनी बहन, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, आप मेरा नाम मत लेना, नहीं तो कालू मेरे पीछे पड़ जाएगा।
ये कहकर रानो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। रात हो चुकी थी। कालू कौवा घर आकर सो जाता है।
ओ कालू, ऐसे सोने से काम नहीं चलेगा। मुझे पता चला है तुम उल्लू के पास शराब पीने जाते हो। तुम्हारी कोई तबीयत खराब नहीं है, तुम बस बहाना बनाकर झूठ बोलते हो और काम से बचने की कोशिश करते हो, लेकिन बस अब और नहीं।
किसने कहा तुमसे कि मैं शराब पीता हूँ? जरूर उस रानो चिड़िया ने तुमसे कहा होगा। मैं उस रानो चिड़िया को ठीक कर दूंगा।
तुम्हारी चोरी पकड़ी गई कालू, दूसरे को कहने से क्या फायदा? मुझे तो पहले ही शक था तुम्हारी तबीयत खराब नहीं, तुम रोज शराब पीने जाते हो, पर मैं कह नहीं रही थी क्योंकि मेरे पास कोई सबूत नहीं था। अब तो सबूत भी मिल गया। कल से तुम भोजन लेने जाओगे और मैं सब्जी बेचने जाऊंगी। समझ आया तुम्हें? अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हें खाना नहीं मिलेगा, फिर भूखे सोना अपने उस उल्लू दोस्त के साथ।
ये सुनकर कालू को गुस्सा आ जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। ऐसे ही एक हफ्ता गुजर जाता है। तभी एक दिन,
मम्मा, एक हफ्ता गुजर गया, अभी तक आप पंखा लेकर नहीं आई। आपने तो मुझसे वादा किया था कि आप पंखा लेकर आएंगी। मुझे बहुत गर्मी लग रही है माँ।
सुनहरी बेटा, बस दो चार दिन की बात है, फिर मैं पंखा जरूर लाऊंगी। तुझसे मैं वादा करती हूँ। सब्जी बेचकर मैं थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठा कर रही हूँ, बस थोड़े से पैसे बचे हैं, मैं तेरे लिए पंखा ले आऊंगी।
कालू कौवा टुनटुनी चिड़िया सुनहरी चिड़िया की छुपकर बातें सुन रहा था। सुबह टुनटुनी चिड़िया के उठने से पहले ही कालू पैसे चुराकर शराब पीने अपने उल्लू दोस्त के पास चला गया। जब टुनटुनी सोकर उठी तो उसने देखा अलमारी से पैसे गायब थे।
हे भगवान, ले गया सारे पैसे चुराकर वो शराबी कालू कौवा। अब मैं अपनी बच्ची के लिए पंखा कैसे लाऊंगी? वो सारे पैसों को शराब में उड़ा देगा। बड़ी मुश्किल से मैंने पैसे जोड़े थे। अब मैं शराबी कालू के साथ एक पल नहीं रहूंगी। उठो बेटा सुनहरी, उठो। अब मैं तुम्हारे बाप के साथ नहीं रह सकती। चलो हम दोनों कहीं और रहेंगे। अब एक पल भी मैं इस घर में नहीं रहूंगी।
Tuntuni chidiya अपनी बेटी सुनहरी के साथ घर छोड़कर चली जाती है। फिर रानो चिड़िया उसे रास्ते में मिलती है और टुनटुनी उसे सारी बात बताती है।
टुनटुनी बहन, तुम कहाँ जाओगी? तुम्हारा मायका भी तो नहीं है। ऐसा करो, मेरे घर के पास काफी खाली जमीन पड़ी है, गर्मी का मौसम है, वहाँ पर तुम कच्चे आम की खेती कर लो। कच्चे आमों की मार्केट में बहुत डिमांड रहती है और पास वाले पेड़ पर अपना घोंसला बना लेना। हम्म।
हाँ रानो बहन, तुम्हारी बातें सौ आने सही है, मैं ऐसा ही करूँगी।
फिर टुनटुनी चिड़िया रानो चिड़िया के पास वाले पेड़ पर अपना घोंसला बना लेती है और कच्चे आमों की खेती करके अपनी बेटी सुनहरी के साथ खुशी-खुशी रहने लगती है।